Hello Gemini, welcome to love with universe. अगर आपकी राशि Gemini है यानी मिथुन राशि है तो चलिए देख लेते हैं लव करियर से रिलेटेड ओवरऑल OCTOBER मंथ में यानी OCTOBER 2022 में आपकी लाइफ में क्या-क्या होने वाले हैं। हम डिटेल में देखने वाले हैं और ये रीडिंग जनरल है, जेंडर स्पेसिफिक नहीं है, तो आप सभी इसे देख सकते हो। पॉजिटिव रहे। Queen of Pentacles, Five of Cups, Six of Swords, Ten of Cups, Two of Cups, Four of Pentacles. तो चलिए देख लेते हैं बॉटम ऑफ द डेक। यहाँ पर है हर्मिट। सो OCTOBER मंथ में आप किसी पर्सन को लेकर या फिर आप किसी सिचुएशन को लेकर थोड़ा सा अपसेट फील कर सकते हो। आपको ऐसा लग सकता है किसी की तरफ से कि ये जो प्यार है, ये जो, आ, सिंपैथी है, ये सब दिखावा है, एक्चुअल में ऐसा नहीं है। ये इंसान मुझसे प्यार नहीं करता है या फिर मुझे ट्रस्ट नहीं करता है। सो ऐसा कुछ सिचुएशन आपके लाइफ में बनने वाला है। एक से ज़्यादा सिचुएशन आपको फेक लगेगा, ओके, आर्टिफिशियल लगेगा। ऐसा लगेगा कि ये सब चीज़ें ज़्यादा दिन तक नहीं चल सकता है, ये सब खुशियाँ मेरे लाइफ में टेम्पररी है। सो, आप इस आर्टिफिशियल लाइट के बदले आप रियल लाइट चाहते हो, आपको सन चाहिए, ओके। सो आप ओवर थिंकिंग भी करते हुए दिख रहे हो इस कार्ड से। सो ये बॉटम ऑफ द डेक है, इसे हम साइड कर देते हैं। देखिए आपका रीडिंग अच्छा आया है, मैं बता देती हूँ। सो यहाँ पर फर्स्ट मैं बताना चाहती हूँ यहाँ पर कौन-कौन से राशि हैं। यहाँ पर है water sign Cancer Scorpio Pisces, earth sign Taurus Virgo Capricorn, air sign Gemini Libra Aquarius, और यहाँ पर वर्गो की एनर्जी अलग से है। और एरीज लियो सैजिटेरियस की एनर्जी यहाँ पर थोड़ी सी कम है। तो चलिए देख लेते हैं OCTOBER मंथ के 1 से 10 तारीख के बीच में क्या होने वाला है आपके लाइफ में। सो, यहाँ पर है first queen of pentacles. So पैसों से रिलेटेड यानी एक मैटेरियलिस्टिक अबंडेंस आपके पास आने वाला है इस टाइम पर। आप इस टाइम पर ना चाहते हुए भी बहुत ज़्यादा पैसा खर्च करने वाले हो। पैसा जैसे आ रहा है आपके लाइफ में वैसे ही खर्च भी होने वाला है, ओके, इस टाइम पर। और इसके बाद है फोर ऑफ पेंटिकल्स। सो आप कुछ मनी को सेव करना चाहते हो।
इस कार्ड से। ओके, सो आप यहाँ पर फोर ऑफ पेंटिकल्स से आप बिग अमाउंट ऑफ मनी को सेव करते हुए भी दिख रहे हो। आपको ऐसा लगने वाला है कि खर्चा बहुत ज़्यादा हो रहा है, अभी मुझे लिमिट लगाना पड़ेगा, अभी मुझे पाबंदी लगाना पड़ेगा कि इससे ज़्यादा मैं खर्चा नहीं कर सकती हूँ। सो डेफिनेटली यहाँ पर आप पैसों को सेव करते हुए दिख रहे हो। और यहाँ से मुझे लग रहा है कि कुछ लोगों के लिए अगर आप बहुत दिनों से लव लाइफ के ऊपर ज़्यादा फोकस थे, सो आप उस तरफ से फोकस हटाकर आप अपने करियर पर फोकस करने वाले हो। आप अपने फ्यूचर को लेकर बहुत ज़्यादा बॉदर होते हुए दिख रहे हो इस टाइम पर। और चलिए देख लेते हैं OCTOBER मंथ के 10 से 20 तारीख के अंदर क्या होने वाला है। सो यहाँ पर है फाइव ऑफ कप्स। आपके पास क्या नहीं है आप इसको लेकर सोचने वाले हो, क्या है आपके पास आप इसको नहीं देख रहे हो। आप यहाँ पर देख सकते हो दो कप्स हैं अभी तक आपके पास, आपके पीछे हैं, आप नहीं देख रहे हो। ये जो थ्री कप्स हैं आपके सामने, ये जो गिरे पड़े हैं, इसको लेकर आप सोच रहे हो, इसको लेकर आप बॉदर होते हुए दिख रहे हो, इसीलिए आप यहाँ पर मायूस खड़े हो। सो, जब टाइम आएगा, डिवाइन टाइमिंग आएगा, तब ये जो थ्री कप्स हैं ये फुलफिल होकर आपके पास फिर से वापस आ जाएगा। ये कार्ड यही कहता है कि अभी ये टाइम नहीं है इन थ्री कप्स को लेकर सोचने का, अभी आपके पास जो है आप उसको लेकर खुश रहो। और इसके बाद है two of cups. So definitely यहाँ पर एक ऑफ़र आता हुआ दिख रहा है मुझे आपके पास। ये कोई बिजनेस डील का ऑफ़र हो सकता है, या फिर प्रमोशन का कोई ऑफ़र हो सकता है, या फिर घूमने का ऑफ़र हो सकता है, कोई इनविटेशन हो सकता है, सब कुछ भी हो सकता है, किसी फ्रेंडशिप का ऑफ़र हो सकता है। अगर मैं लव लाइफ के साइड से कहूँ तो एक प्रपोजल भी हो सकता है। एक इमोशनल ऑफ़र आपके पास आने वाला है जिससे आपका दिल खुश हो जाएगा, ऐसा ऑफ़र। और इस टाइम पर अगर आप कोई एग्जिस्टिंग रिलेशनशिप में हो, शादीशुदा हो, तो आपके पर्सन के साथ आपका एक रोमांटिक कनेक्शन भी बिल्डअप होता हुआ दिख रहा है। सो चलिए देख लेते हैं OCTOBER मंथ के 20 से 31 तारीख के बीच में क्या होने वाला है आपके लाइफ में। सो, यहाँ पर है सिक्स ऑफ स्वर्ड्स। सो आप किसी तकलीफ से बाहर आते हुए दिख रहे हो इस टाइम पर, और आपके मन में इतना ज़्यादा पावर रहेगा, इतना ज़्यादा स्ट्रेंथ रहेगा कि आप दूसरों को भी उस सिचुएशन से बाहर ला सकते हो। आप किसी स्टक सिचुएशन से बाहर आते हुए दिख रहे हो, आपको कुछ क्लैरिटी मिलता हुआ दिख रहा है मुझे। आप बहुत दिनों से शायद किसी चीज़ को लेकर बहुत ज़्यादा चिंता कर रहे थे, सो उस चिंता से भी आप मुक्त होने वाले हो। और आप किसी वाटर रिलेटेड जर्नी में भी जा सकते हो इस टाइम पर। आप देखो यहाँ पर टेन ऑफ कप्स है। टेन जो नंबर है उसका जो ज़ीरो है वो एक एंड को दर्शाता है और वन एक न्यू बिगिनिंग को दर्शाता है। इस टाइम पर आपके फैमिली में बहुत ज़्यादा हैप्पीनेस रहेगा, क्योंकि ये जो कार्ड है टेन ऑफ कप्स, ये एक हैप्पी फैमिली को भी दर्शाता है। सो आपकी फैमिली में इस टाइम पर बहुत ज़्यादा सुख शांति विराज करने वाला है।
और इस टाइम पर आपके फैमिली रिलेटेड कोई प्रॉब्लम भी यहाँ पर ख़त्म होता हुआ दिख रहा है। अगर आप बहुत दिनों से अपने फैमिली को लेकर आप चिंता कर रहे थे किसी चीज़ को लेकर, ऐसा हो सकता है, सो वो प्रॉब्लम भी यहाँ पर सॉल्व होता हुआ दिख रहा है। ये जो कार्ड है टेन ऑफ कप्स, ये बहुत ज़्यादा पॉजिटिव एनर्जी कैरी करता है, ओके। और एक अबंडेंस की बात भी करता है, मैटेरियलिस्टिक अबंडेंस और एक नॉन मैटेरियलिस्टिक अबंडेंस की भी बात करता है, ओके। तो चलिए आउटकम देख लेते हैं और भी अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो चलिए देख लेते हैं OCTOBER मंथ के एक से दस तारीख के बीच का आउटकम। यहाँ पर है सिक्स ऑफ वन। सो ज़रूर से ज़रूर इस टाइम पर आपको कुछ विक्ट्री मिलने वाला है, कुछ सक्सेस मिलने वाला है। और ये जो सक्सेस है, ये जो विक्ट्री है, ये आपके पास अनएक्सपेक्टेड वे में आएगा। आप सोच नहीं सकोगे कि इस तरफ से ऐसी चीज़ आपके पास आ सकती है। तो चलिए देख लेते हैं OCTOBER मंथ के दस से बीस तारीख के अंदर का आउटकम। ओके, सो यहाँ पर है द टावर। सो इस टाइम पर आप किसी ट्रांसफॉर्मेशन से गुजरने वाले हो। ये द टावर का कार्ड यहाँ पर कोई ब्रेकअप या फिर कुछ ख़त्म होता हुआ नहीं दर्शा रहा है। यहाँ पर आपका एक ट्रांसफॉर्मेशन को दर्शा रहा है द टावर कार्ड, क्योंकि यहाँ पर आपके माइंडसेट कुछ चेंज होने वाला है, आपका देखने का नज़रिया कुछ चेंज होने वाला है, आपका बोलने का स्टाइल कुछ चेंज हो सकता है। सो कुछ भी हो सकता है। यहाँ से बहुत ज़्यादा लग रहा है मुझे कि आपका माइंडसेट चेंज होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर जो आप इस थ्री कप्स को लेकर ज़्यादा बॉदर हो रहे थे ना, सो यहाँ पर आपका देखने का नज़रिया अचानक से चेंज हो सकता है। सो इसके बाद ही आप इस सिचुएशन से आप देख सकते हो किसी स्टक सिचुएशन से आप बाहर आते हुए दिख रहे हो। सो ज़रूर से ज़रूर यहाँ पर आपका ट्रांसफॉर्मेशन एक होगा। इसके बाद ही आप खुशी को देख पाओगे, खुशी आपके लाइफ में एंटर कर पाएगा। तो चलिए देख लेते हैं OCTOBER मंथ का बीस से इकतीस तारीख के बीच का आउटकम। यहाँ पर है एस ऑफ पेंटिकल्स। सो मैंने बताया था आपको, आपके पास एक मटेरियलिस्टिक अबंडेंस भी आने वाला है इस कार्ड से, ठीक है। सो इसका ही आउटकम है एस ऑफ पेंटिकल्स। सो ज़रूर से ज़रूर एक पैसों वाला ऑफर आपके पास तो आने वाला है OCTOBER मंथ के लास्ट में, यानी बीस से इकतीस तारीख के बीच में। तो चलिए देख लेते हैं एक एंजल मैसेज OCTOBER मंथ के लिए जो आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो सकता है। सो, अगर आपको कुछ पूछना है तो पूछ सकते हो, हाँ या ना में जवाब आ सकता है। इसके अलावा आपके सिचुएशन के अकॉर्डिंग जो भी सही होगा एंजल वो मैसेज यहाँ पर दे देंगे। ओके, आई होप आप लोगों ने पूछ लिए होंगे।
सो यहाँ पर है ईगो। एंजल्स आपको बता रहे हैं अगर आप में ईगो है सो उसको थोड़ा सा साइड कर दो। ईगो लेकर चलने से कोई फ़ायदा नहीं है। देखिए एंजल्स आपको बता रहे हैं कि पैसों की तरफ भागना अच्छी बात है, पर इतना ज़्यादा भागना भी अच्छी बात नहीं है। आप खुद को इतना ज़्यादा भी मेटेरियलिस्टिक ना करो कि आपके मन में इमोशन नाम की कोई चीज़ ही ना रहे। आपके मन में प्यार, इमोशन ये सब बनाए रखो। इतना ज़्यादा मेटेरियलिस्टिक होने की ज़रूरत नहीं है। आपके पास वैसे भी बहुत सारे पैसों का ऑफ़र यहाँ पर आ रहा है, सो इसको लेकर आप बिल्कुल भी ना सोचो। और आपके मन में अगर थोड़ा बहुत ईगो है सो उसको हटा दो। आप प्यार से रहो और नेगेटिव थिंग्स अपने मन में बिल्कुल भी ना लाओ। और कुछ भी चीज़ों को लेकर डरने की ज़रूरत नहीं है। एंजल्स आपके साथ है, बस आप अपने कर्म अच्छे से करते जाओ। फल का जो चिंता है वो भगवान पर छोड़ दो, आप जिनको मानते हो उन पर छोड़ दो। Okay, so bye.